हेलो दोस्तों ITI classes by Mahendra sir YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, हमारा टॉपिक चल रहा था हैमर। तो हमने हैमर के भाग पढ़ लिए। अब हमारा टॉपिक आता है क्या, हैमर के प्रकार। भाई हैमर कितने प्रकार के होते हैं और ये जो टॉपिक चल रहे हैं वो कौन से चल रहे हैं, दूसरा चैप्टर अपने आईटीआई बुक का, जिसका नाम है विभिन्न मानक एवं ट्रेड औजार। तो ट्रेड औजार के अंदर हमने फर्स्ट जो टॉपिक किया था वो क्या किया था, प्लायर। प्लायर के बाद में दूसरा टॉपिक चल रहा है कौन सा, हैमर के प्रकार। तो अब आते हैं हैमर। हैमर के प्रकार के अंदर कितने प्रकार के हैमर होते हैं तथा उनको कितने आधार पर वर्गीकृत किया गया है, तो उनको हम क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। तो देखो हैमर है तो हैमर को हैमर को वजन के आधार पर, हैमर को वजन के आधार पर, हैमर है जिसको वजन के आधार पर पांच भागों में, पांच भागों में, भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? पांच भागों में बांटा गया है। तो हैमर है उसको किसके आधार पर बांटा गया है, तो वजन के आधार पर बांटा गया है। तो हैमर को वजन के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है, पांच भागों में। तो पांच भाग कौन कौन से हैं, तो फर्स्ट आता है हस्त हैमर। फर्स्ट जो हैमर का प्रकार है वो आता है हस्त हैमर। दूसरा जो प्रकार आता है वो आता है मृदु हैमर, मृदु हैमर। तीसरा प्रकार आता है कौन सा, हस्त हैमर, मृदु हैमर और फिर क्लो हैमर। तीसरा प्रकार है क्या, क्लो हैमर। चौथा प्रकार आता है, फर्स्ट हो गया हस्त हैमर, दूसरा मृदु हैमर, चौथा दूसरा मृदु हैमर, तीसरा क्लो हैमर, चौथा है sledge hammer. चौथा का चौथा प्रकार क्या है, sledge hammer. और पांचवा प्रकार आता है कौन सा, शक्ति हैमर। पांचवा प्रकार क्या आता है, शक्ति हैमर। तो वजन के आधार पर हैमर को कितने भागों में बांटा गया है, पांच भागों में बांटा गया है। फर्स्ट भाग का नाम है हस्त हैमर, दूसरे का नाम है मृदु हैमर, तीसरे का नाम है क्लो हैमर, चौथे का नाम है sledge hammer, पांचवे का नाम है शक्ति हैमर। तो हम इन हैमरों को क्या करेंगे, हैमर के प्रकार वजन के आधार पर कितने प्रकार होते हैं, पांच प्रकार होते हैं। फिर आगे हम डिस्कस करेंगे, अब एक एक को क्या करेंगे आगे डिस्कस करेंगे। हस्त हैमर है वो कितने प्रकार के होते हैं, बनाने के लिए कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है, मृदु हैमर। फिर आगे डिस्कस करेंगे क्लो हैमर का, फिर पढ़ेंगे sledge hammer को और फिर पढ़ेंगे शक्ति हैमर को। तो आप यहाँ तक वो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हेडिंग डालते हैं फर्स्ट हस्त हैमर।
तो अपना हैमर के प्रकार में फर्स्ट हैमर आता है कौन सा? हस्त हैमर। हस्त हैमर। तो हस्त हैमर क्या है, इसके बारे में क्या करते हैं, चर्चा करते हैं। हस्त हैमर, तो हस्त हैमर है यह सामान्यतः हल्के कार्यों के लिए प्रयोग किया जाने वाला क्या है, हैमर है। तो ये ध्यान रखना है कि यह हल्के कार्यों के लिए, हल्के कार्यों के लिए, कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। हस्त हैमर मतलब हाथ से चलाने वाला हैमर प्रयोग किया जाता है। तो हल्के जो कार्य होते हैं उसके लिए किस हैमर का प्रयोग करते हैं, हस्त हैमर का प्रयोग किया जाता है। और इनका जो वजन होता है तो इनका वजन, इनका वजन 0.125 केजी से 1.5 केजी होता है। तो इनका जो वजन होता है वो कितना होता है, 0.125 केजी से 1.5 केजी होता है। और इनमें जो हैंडल फिट किया जाता है वो किसके आधार पर फिट किया जाता है, वजन के आधार पर फिट किया जाता है। तो इनमें हैंडल को, हैंडल को वजन के आधार पर, वजन के आधार पर फिट किया जाता है, फिट किया जाता है। किसके आधार पर फिट किया जाता है हैंडल को, तो वजन के आधार पर क्या किया जाता है, फिट किया जाता है। और इन हैमर की लंबाई, इन हैमर की लंबाई 25 सेमी से 35 सेमी तक रखी जाती है। तो इन हैमर की लंबाई 25 सेमी से, सेमी से 35 सेमी, 35 सेमी रखी जाती है। कितने सेंटीमीटर रहती है इनकी लंबाई? 35 सेमी से 35 सेंटीमीटर क्या रखी जाती है, लंबाई रखी जाती है। और इन हैमरों के द्वारा, इन हैमर के, के द्वारा चोट मारने के लिए, चोट मारने के लिए फेस तथा पिन का प्रयोग किया जाता है, किया जाता है। तो चोट मारने के लिए किन का प्रयोग करते हैं? फेस का प्रयोग करेंगे तथा किसका प्रयोग करेंगे? पिन का प्रयोग करेंगे। फिर आगे जो आता है कि पिन तथा फेस के मध्य भाग को क्या कहते हैं? पिन तथा फेस के मध्य भाग को, मध्य भाग को चिक या देखो फेस तथा पिन के जो मध्य भाग होता है उसको चिक या क्या कहते हैं? पोस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? पोस्ट कहते हैं। जो हैमर का, हैमर का सबसे, जो हैमर का सबसे नरम भाग होता है, हैमर का सबसे नरम भाग होता है। तो इसको नरम क्यों रखते हैं? जिससे क्या हो, नरम इसलिए रखते हैं जिससे क्या होगा, हैमर टूटेगा नहीं। चोट मारेंगे तो हैमर टूटेगा नहीं। सबसे नरम भाग होता है इस, क्योंकि हैमर टूटे नहीं, हैमर टूटे नहीं, हैमर टूटे नहीं। तो देखो हैमर के बारे में एक बार वापस मैं बताता हूँ। फर्स्ट टाइप होता है, पांच प्रकार के हैमर होते हैं। तो फर्स्ट हैमर का प्रकार चल रहा है हस्त हैमर। तो यह हैमर है जो कैसे कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है, हल्के कार्यों के लिए क्या करते हैं, इसका प्रयोग करते हैं। फिर दूसरा है कि इनका वजन कितना होता है, zero point one two five K G से वन पॉइंट फाइव के जी क्या होता है, इनका वजन होता है। और इनमें हैंडल को फिट करने के लिए, फिट हैंडल को वजन के आधार पर क्या किया जाता है, फिट किया जाता है। इनकी लंबाई कितनी होती है, तो 25 सेंटीमीटर से 35 सेंटीमीटर क्या होती है, इनकी लंबाई होती है। और इन हैमर के द्वारा चोट मारने के लिए किनका प्रयोग किया जाता है, फेस और पिन का प्रयोग किया जाता है। पिन तथा फेस के मध्य भाग को क्या बोलते हैं, चिक कह, चिक या पोस्ट कहते हैं, जो हैमर का सबसे क्या होता है, नरम भाग होता है। नरम क्यों रखते हैं, क्योंकि जब हम चोट मारेंगे तो हैमर टूट सकता है, तो इसलिए हैमर को क्या रखेंगे, हैमर है जो क्या है, नरम भाग कौन सा कहलाएगा, चिक या पोस्ट कहलाएगा। तो यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आगे हम पढ़ेंगे क्या, जो ये हस्त हैमर है वो कितने प्रकार के होते हैं, तो उनको क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो आगे आते हैं हस्त हैमर के प्रकार। तो हस्त हैमर को, हस्त हैमर को, हैमर को पिन के आधार पर, पिन के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। तो हस्त हैमर को पिन के आधार पर चार भागों में, चार भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। किसके आधार पर? पिन के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। तो फर्स्ट जो हैमर आता है उसका नाम आता है बॉल पिन हैमर। तो फर्स्ट हस्त हैमर का प्रकार क्या है? पिन के आधार पर बॉल पिन हैमर। दूसरा प्रकार आता है कौन सा? क्रॉस पिन हैमर। तो इस दूसरा प्रकार आता है क्रॉस पिन हैमर। तीसरा प्रकार आता है डबल फेस स्ट्रेट, तीसरा लिख लेते हैं straight pin hammer, straight pin hammer. और चौथा प्रकार आता है डबल फेस हैमर। चौथा प्रकार आता है double face, double face hammer. तो देखो हस्त हैमर है उसको कितने भागों में बांट दिया? चार भागों में बांटा गया है। किसके आधार पर बांटा है? पिन के आधार पर चार भागों में विभाजित किया गया है। तो फर्स्ट जो हस्त हैमर का प्रकार है उसका नाम है बॉल पिन हैमर, दूसरे का नाम है क्रॉस पिन हैमर, तीसरे का नाम है स्ट्रेट पिन हैमर और चौथे का नाम है डबल फेस हैमर। तो अब हम पढ़ेंगे कैसे, कैसे कि बॉल पिन हैमर को पढ़ेंगे। हस्त हैमर का प्रकार होता है तो बॉल पिन हैमर पढ़ेंगे, फिर क्या पढ़ेंगे? क्रॉस पिन हैमर पढ़ेंगे, फिर तीसरा पढ़ेंगे स्ट्रेट पिन हैमर, चौथा पढ़ेंगे डबल फेस हैमर। तो आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर आगे पढ़ते हैं कौन सा? बॉल पिन हैमर। तो अगला अपना टॉपिक आता है हस्त हैमर का। पिन के आधार पर कितने भागों में बांटा था? चार भागों में बांटा था। तो वो आता है first hammer ball pin hammer. तो देखो बॉल पिन हैमर है, इसका डायग्राम इस तरीके का होता है। तो जो ऊपर वाला ये जो वाला भाग होता है उसको क्या बोलते हैं? पिन बोलते हैं। और ये जो वाला भाग होता है जहाँ हैंडल लगाया जाता है उसे क्या बोलते हैं? आई होल, आई होल, जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं? नेत्र छिद्र कहते हैं। और ये वाला जो भाग होता है उसको क्या बोलते हैं? फेस बोलते हैं।
और ये जो वाला भाग है इसको क्या बोलते हैं, चिक बोलते हैं, जो हैमर का सबसे न-, क्या होता है, नरम भाग होता है। हेरम, हे, हैमर का सबसे नरम भाग क्या कहलाता है, चिक कहलाता है। तो देखो ये बॉल पिन हैमर का कंस्ट्रक्शन है। तो देखो इस जो बॉल पिन हैमर है इसमें पिन का आकार किसके समान है, बॉल के समान है। तो इसी के आधार पर इस पिन का आकार बॉल के समान होने के कारण इस पे इस हैमर का नाम क्या रखा गया है, बॉल पिन हैमर। तो हम लिखते हैं कि इस हैमर के, इस हैमर के पिन का आकार, पिन का आकार, पिन का आकार बॉल के समान, बॉल के समान होने के कारण, बॉल के समान होने के कारण इस हैमर को, इस हैमर का नाम, हैमर का नाम ball pin hammer, ball pin hammer रखा गया है, रखा गया है। तथा इसके फेस का आकार, तथा इसके फेस का आकार, फेस का आकार दूसरे हैमर की तरह, दूसरे हैमर की तरह ही होता है, दूसरे हैमर की तरह ही होता है। तो देखो इस जो हैमर है बॉल पिन हैमर, इसमें फर्स्ट लाइन मैंने आपको क्या लिखाई कि इस, इस हैमर के पिन का आकार किसके समान होता है, बॉल के समान होता है, इसलिए इस हैमर का जो नाम है वो क्या रखा गया है, बॉल पिन हैमर। तथा इसके जो फेस, फेस कौन सा है, ये वाला भाग होता है। तो ये, ये जो फेस है जो अन्य हैमर की तरह ही होता है। तो यह है बॉल पिन हैमर की कंस्ट्रक्शन। फिर आते हैं कि इस बॉल पिन हैमर है उसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो इसका लिख लो उपयोग। तो इसका उपयोग कहाँ पर करते हैं, तो ये चीज़ आपको क्या है कि बॉल पिन हैमर है वो कहाँ पर प्रयोग किया जाता है। तो देखो इसका प्रयोग मार्किंग करने, इसका प्रयोग, प्रयोग या उपयोग, इसका प्रयोग मार्किंग करने, मार्किंग करने, चिपिंग करने, चिपिंग चिपिंग करने। देखो इसका प्रयोग कहाँ पर करेंगे, मार्किंग करने में, चिपिंग करने में और हल्की चोट मारने के लिए क्या करते हैं, इसका प्रयोग किया जाता है। हल्की चोट मारने में, चोट मारने में इसका प्रयोग, इसका प्रयोग किया जाता है, इसका प्रयोग किया जाता है, इसका प्रयोग किया जाता है। फिर दूसरा उपयोग आता है कि इसका दूसरा उपयोग कहाँ करेंगे, तो फर्स्ट उपयोग क्या हो गया कि इसका प्रयोग मार्किंग करने, चिपिंग करने और हल्की चोट मारने में इसका प्रयोग किया जाता है। फिर आता है इसके जो पिन का आकार बॉल के समान होने के कारण, तो देखो इसका पिन का आकार बॉल के समान होने के कारण इसका विशेष जो उपयोग है वो रिवेटिंग कार्य के लिए किया जाता है। तो विशेष उपयोग एक तरीके से यहाँ लिखवा देता हूँ कि विशेष उपयोग, विशेष उपयोग रिवेटिंग, रिवेटिंग, विशेष उपयोग रिवेटिंग, रिवेटिंग कार्यों में किया जाता है, रिवेटिंग कार्यों में किया जाता है। कहाँ पर करेंगे? रिवेटिंग कार्यों में किसका प्रयोग किया जाता है? बॉल पिन हैमर का प्रयोग किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि इसके पिन का आकार प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसका पिन का आकार, इसका पिन बॉल के समान होने के कारण, बॉल के समान होने के कारण, होने के कारण रिवेटिंग आसानी से, रिवेटिंग आसानी से, आसानी से चारों तरफ, चारों तरफ फैल जाती है। रिवेटिंग चारों तरफ क्या हो जाती है? फैल जाती है। तो फर्स्ट आता है अपना बॉल पिन हैमर। तो वापिस एक बार रिवीजन करो, बॉल पिन हैमर है, उसकी आकृति, ये जो डायग्राम बनाया गया है उसकी तरह ही होती है। इसके पिन का आकार बॉल के समान होने के कारण इसका नाम क्या रखा गया है, बॉल पिन हैमर रखा गया है। तथा इसका फेस अन्य हैमर की तरह ही होता है। इसका जो फर्स्ट उपयोग है वो कहाँ पर करेंगे, मार्किंग करने में, चिपिंग करने में और हल्की चोट मारने में किसका प्रयोग किया जाता है, बॉल पिन हैमर का प्रयोग किया जाता है। और इसका जो विशेष उपयोग है वो क्या है, रिवेटिंग कार्यों में इसका किया जाता है, क्योंकि इसका पिन बॉल के समान होने के कारण रिवेटिंग की जो टेल है वो चारों तरफ आसानी से क्या हो जाती है, फैल जाती है। तो ये होता है बॉल पिन हैमर का प्रयोग, डायग्राम तथा ये सारी इसके बारे में डिटेल। आगे हम नेक्स्ट जो हैमर पढ़ेंगे उसका नाम है कौन सा, क्रॉस पिन हैमर।